जनता के बल पर चुनाव लड़ती हूँ, हर बार चुनाव लड़ती हूँ। आप ही बता दो, हम महिला हैं, क्या हम खम्मा पे चढ़ जाएंगे, बिजली के खम्मा पे? मैं चुनाव जीतूंगी और अच्छे मतों से जीतूंगी। मुझे जनता पर पूरा विश्वास है। शिवराज भैया ने इतने अच्छे अच्छे काम करे हैं, वो फिर मुख्यमंत्री बनेंगे।
तो MP Tak मौजूद है इस वक्त Dabra में। Dabra विधानसभा सीट से BJP के प्रत्याशी हैं Imarti Devi और Imarti Devi हमारे साथ मौजूद हैं। इमरती जी, स्वागत है MP Tak पे आपका, शुक्रिया आपने वक्त दिया। आ, चुनाव में बहुत वक्त नहीं बचा है, सत्रह तारीख को वोटिंग होनी है, लगातार जनसंपर्क कर रही हैं आप, आ, क्या कुछ अब लग रहा है अंतिम समय में?
नहीं, चुनाव हो रहा है, चुनाव मैं कर रही हूँ और चुनाव जीत भी रही हूँ जनता के आशीर्वाद से। अब की बार पूरी की पूरी जनता मुझे चाह रही है, वोट दे रही है और मैं जनता के बल पर चुनाव लड़ती हूँ। हर बार चुनाव लड़ती हूँ तो जनता के दम पे चुनाव लड़ती हूँ।
जी। दो हज़ार अठारह में आप जीत कर आई, आप मंत्री भी रही। 2020 में उपचुनाव में आपकी जो है आपको हार का सामना करना पड़ा। इस बार भी प्रत्याशी वही है कांग्रेस, जिन्होंने 18 में आपको हराया था। तो कैसा लग रहा है, क्या कांग्रेस चुनौती लग रही है इस बार, Suresh Raje चुनौती लग रहे हैं?
अठारह में उनने मुझे हराया था <clears throat> छः हज़ार वोट से और तेरह में मैंने हराया था उन्हें पैंतीस हज़ार वोट से। तो वो तो जब कोरोना के चक्कर पड़ रहा था ना, कोरोना के वजह से हम गाँव में नहीं निकल पाए, अपनी बहन बेटियों से नहीं मिल पाए, भाइयों से नहीं मिल पाए, इस वजह से वो छः हज़ार वोट से जीते हैं। और हाल की हाल सरकार बदली थी तो कुछ लोगों ने सोचा कि सरकार क्यों बदली है, तो इसके मतलब नाराज़ होकर के उनने वोट कांग्रेस को कर दिया था। लेकिन ये सीट कभी कांग्रेस ही नहीं रही। पहले यहाँ से नरोत्तम मिश्रा विधायक रहते थे और दूसरी तरफ एरिया जो था उससे कमलापत आर विधायक रहते थे। ये जीत सीट भारतीय जनता पार्टी की है। जब से मैंने चुनाव लड़ा है दो हज़ार आठ से, जब से आदमी कहने लगे हैं कि कांग्रेस की सीट है, कांग्रेस की सीट।
जी, तो 2020 का आपने जिक्र किया जब आपको 6000 से वोट से Suresh Raje जीते थे। अ, नामांकन को लेके अभी बहुत आपके बवाल हुआ था, आपका नामांकन रद्द करने की भी मांग की गई थी, अपराध छुपाने के आरोप भी जो है वो कांग्रेस ने लगाए, इस पर क्या कहें?
नहीं, मैंने तो कह दिया था ना, कलेक्टर से कह दिया था, <clears throat> ज़्यादा ज़्यादातर पेपर वाले ने छापा था, मेरे पे आज तक कोनो केस नहीं लगे, लेकिन पता नहीं क्यों मेरे ऊपर ऐसा वो लगाया। आपको ऐसा लगता है कि कोई राजनीति करेगा वो केस करेगा। मैंने जीवन में कभी एक चिड़िया में चाटा नहीं दिया तो मैं मुँह पे केस कैसे लग जाएंगे? हाँ, केस थे 2013 के, वो किसी ने खम्बे पे चढ़कर झंडा लगाए थे, उसमें मैं बरी हो गई हूँ। और आप ही बता दो, हम महिला हैं, क्या हम खम्मा पे चढ़ जाएंगे, बिजली के खम्मा पे? लेकिन फिर भी प्रशासन ने, पटवारी ने, तहसीलदार ने केस लगाए थे, उसमें मुझ, मुझे ब-, अ, कॉपी पूरी लगी है मेरी फार्म, फार्म में, उसमें मुझे मजिस्ट्रेट ने बरी किया था।
तो आप इन अपर, जो आरोप लग रहे हैं इनको निराधार आप बता रही हैं?
बिल्कुल गलत लग रहे हैं। और जो, जो सही वाला है वहाँ पे कहाँ नहीं लगा रहे। जो सही वाला है, जो विधानसभा कांग्रेस का चुनाव लड़ रहा है, उस पे तो इतने बड़े बड़े अत्याचार हैं, उनको क्यों नहीं ओपन कर रहे लोग बाग? उसको भी ओपन करना चाहिए ना। अगर मीडिया सब अच्छी है, सच्ची है, तो उसको भी ओपन करना चाहिए।
जी। अ, इस बार के चुनाव थोड़े अलग जो है नज़र आ रहे हैं मध्य प्रदेश में, क्योंकि बीच में 2020 का प्रकरण भी रहा। अ, अगर हम ओपिनियन पोल्स, अभी आपने जिक्र किया था कि 2020 में जब उपचुनाव हुए थे तब थोड़ी लोगों में नाराज़गी थी, तो क्या आपको लग रहा है कि लोगों की नाराज़गी अब जा चुकी है?
मैंने घर घर जाके अपने लोगों को मना लिया है, सारे समाज मेरे साथ लगी हैं और पूरी की पूरी समाज मेरा काम कर रही हैं और मैं सब समाजन का बहुत आशीर्वाद ले रही हूँ। इस वजह से समाज मेरे साथ है, हर समाज मेरे साथ है।
जी। अ, चुनाव से पहले कुछ ओपिनियन पोल्स आए, हमेशा आते हैं, उसमें कांग्रेस को बढ़त मिलती हुई दिख रही है, बीजेपी Gwalior चंबल में पिछड़ती हुई दिख रही है। 18 में सिर्फ 7 सीटें बीजेपी को मिली थी, इस बार आपको क्या लग रहा है?
नहीं, मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि 18 में कांग्रेस को 3 सीटें मिली थी, चार, चार सीटें कांग्रेस को मिली थी, शायद 1-2 उनको मिली थी। तो 20 में फिर मैं चुनाव लड़ी, उपचुनाव, प्रद्युम्न सिंह जीते हैं हमारे, मैं और मुन्ना लाल गोयल हार गए थे। लेकिन मैं आपसे फिर कह रही हूँ, मैं चुनाव जीतूंगी और अच्छे मतों से जीतूंगी। मुझे जनता पर पूरा विश्वास है। मेरी जनता पहले जैसी ही हो गई जो इमरती को 2000 में जिताया था, इतने ही वोटों से मेरी जनता मुझे जिताएगी।
जी। ज्योतिरादित्य Scindia केंद्रीय मंत्री हैं, आप उनकी समर्थक भी हैं, उनको लेकर वो भी आपका प्रचार कर रहे हैं। कल ही मेरे हिसाब से वो पहुंचे थे यहाँ पर, कल या परसों, और आपके प्रचार के लिए जुटे हुए हैं। उनके CM बनने को लेकर काफ़ी चर्चा रहती है, उनके चुनाव लड़ने को लेकर भी चर्चा रही, उसे लेकर क्या रिएक्शन है?
नहीं, अगर प्रधानमंत्री जी ने उन्हें टिकट नहीं दिया तो वो कैसे चुनाव लड़ते? अगर भारतीय जनता पार्टी चाहती तो वो चुनाव लड़ते। और रही मुख्यमंत्री वाली बात, तो हमारे शिवराज भैया ने इतने अच्छे अच्छे काम करे हैं, वो फिर मुख्यमंत्री बनेंगे। मैं आपसे वादा कर रही हूँ। और फिर माननीय प्रधानमंत्री की किस पे आशीर्वाद होता है फिर वो बनेगा। इसमें ये थोड़ी कि जीवन रहे कि जीवन रहे। भारतीय जनता पार्टी कमल के फूल पर चुनाव लड़ रही है और कमल का फूल अब है भारतीय जनता पार्टी का चेहरा है मुख्यमंत्री का।
जी, आप खुद महिला हैं, आप जब प्रचार करती होंगी तो महिलाओं से बहुत मिलती होंगी। एक तरफ है बीजेपी की सीएम शिवराज की लाडली बहना योजना, दूसरी तरफ है कांग्रेस का वादा जिसमें वो पंद्रह सौ रुपये देने की बात कर रहे हैं। तो दोनों जब आप लोगों से मिलती हैं तो रिस्पांस कैसा दिख रहा है दोनों ही चीज़ों को लेकर?
आप, आप खुद ही पत्रकार हो, आदमी वर्तमान में ले रहा है ना, उसको लाइक करेगा कि जो झूठी कह रहा है उसको लाइक करेगा। कमलनाथ कभी अपने वादे पूरे नहीं करते, शिवराज सिंह अपने वादे पूरे करते हैं। और कल ही साढ़े बारह सौ हमारी बहनों के खाते में पैसा डाले हैं। अब अगली दीपावली के महीना पे वो पंद्रह सौ रुपये डालेंगे, फिर तीन हज़ार करेंगे। लेकिन ये पंद्रह सौ पंद्रह सौ रुपये का वादा जो कांग्रेस कर रही है, ऐसे उनने कई वादे तोड़े हैं। और जब वो बनेंगे ही नहीं तो दंगे कहाँ से? उनको नहीं बनना है। मैं आपसे वादा करके कह रही हूँ, उनको नहीं बनना है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी और अच्छे बहुमत से बनेगी। वो दो जने हैं, जोड़ी है उनकी, वो आपस ही में कुर्ता फाड़ रहे, तो सबने उनका नाम कुर्ता फाड़ कुर्ता फाड़ रख दिया।
जी, अभी आपसे जब मैंने पूछा था Scindia को लेकर सवाल, तो आपने कहा था कि जिनका मोदी जी चाहेंगे वो बनेंगे। क्या ज्योतिरादित्य Scindia आने वाले समय में सीएम कैंडिडेट हो सकते हैं?
मुझे नहीं पता, जिसको प्रधानमंत्री बनाएगा वो सीएम बनेगा। Scindia जी एक ज़मीनी नेता है और विकास के मसीहा हैं। उनको जा मुख्यमंत्री चाहेंगे, वो अच्छे पदों पे बैठे हैं दिल्ली में, वो सीएम बन के काय खुआएंगे, मुख्यमंत्री बनने काय खुआएंगे? इतने बड़े पदों पे दिल्ली में बैठे हैं और मुख्यमंत्री तो हमारे शिवराज सिंह चौहान बनेंगे।
जी, अंतिम सवाल मेरा, इलेक्शंस को लेकर क्या लग रहा है? क्योंकि कांग्रेस के तो कई नेता, अभी हम Suresh Raje जी से भी मुलाकात की थी हमने, वो 150 प्लस की बात कर रहे हैं। कांग्रेस के कई नेता 150 की बात कर रहे हैं कि 150 सीटें आएंगी। ओपिनियन पोल में भी कांग्रेस आगे चल रही है, हालांकि बीजेपी भी टक्कर दे रही है। आपको क्या लग रहा है कितनी सीटें बीजेपी की आ जाएंगी?
जो पोल देखी है वो पीछे की देखी होगी, आज की नहीं देखी होगी। आज की स्थिति भारतीय जनता पार्टी बहुत आगे है और हम आपसे कह रहे हैं कि हमारी बहुमत से सरकार बनेगी, पूरी की पूरी सरकार बहुमत से बनेगी और हम डेढ़ सौ से पार जाएंगे।
बिल्कुल, तो डेढ़ सौ से पार की बात जो है वो Imarti Devi ने यहाँ पे की। साथ ही ये भी कहा कि सीएम जो है वो शिवराज सिंह चौहान बनेंगे। और भी बहुत सारी बातें, और बीजेपी की जीत की का भी दावा और खुद की जीत का भी दावा जो है Dabra सीट से करती हुई यहाँ पर Imarti Devi दिखाई दी। कैमरा पर्सन दीक्षा के साथ Gwalior के Dabra से MP Tak के लिए आकांक्षा ठाकुर।